नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 26, 27 और 28 नवंबर तुला रासी के महारासी फल के बारे में दोस्तों भगवान महाकाल कहते हैं कि मेरा कहा पत्थर की लकिर है कोई भी इसे बदल नहीं सकता सभी देवी देवताव में भगवान महाकाल नया के देवता कहलाते हैं जब भी ये किसी जातक को जीवन में या कोई परनाम देते हैं तो बहुत ही शोच शमझ कर देते हैं जिहां दोस्तों और आने वाले तीन दिनों के अंदर आप सबी के जीवन काल में आपके पांच बड़े सपने सच होने वाले हैं जिहां दोस्तों और इन्हें कोई बदल भी नहीं शकता पर दोस्तों हम आप सबी को बता दें की इन्हें प्राप्त करने के लिए इस समय आपको चार विसेश बातों को ध्यान रखना होगा क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बहुती विश्तार से समझाने वाले हैं तो दोस्तों वीडियो को बिल्कुल ही मिशना करें और सुरू से लेकर अन तक देखेगा या बातों को अगर आप समझ लाएंगे तो दोस्तों यकीन मानिए कि भगवार महाकाल का आसिरवाद तो आपके जीवन काल पर रहेगा। आपके जीवन काल में यसे खुश खबरियां मिलेंगे कि सब लोग देखते रहा जाएंगे और सब लोग कहेंगे कि वह क्या किसमत भगवान ने दिया है तुम्हें। सिरवाद से आपके कुंडली के बहुत सी ऐसे दरवाजे खुल चुके हैं जो गरहों की शुब योग का निर्मान है उनसे दोस्तों सारे ऐसे दरवाजे खुल चुके हैं जिनमें दोस्तों आपको लाब भी मिलेंगे मान शामान भी मिलेंगे बहुत सारे छेतरों में आपक बोचर पर नेर्मित है तो दोस्तों वीडियो को बिल्कुल ही मिश न करें और सुरू से लेकर अन तक जरूर देखें क्योंकि दोस्तों इनमें आप सभी महत्रपुन जानकारी को भी जानेंगे कि यह समय किन-किन छेतरों को लेकर शाबदान रहने होंगे कौन से कार आपके ल जैम हाकार लिखेंगे, दोस्तों महाकाल का आशिरवात पाएंगे, तो दोस्तों जरूर लिखेगा और यह अपन इस चेनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके iall 그냥 कर दे दोस्तों बात करते हैं सुरूआत करते हैं स्री क्रिश्न जी के अच्छे ग्यान सी एक अच्छे विचार सी जो कि दोस्तों आपको इन दोनों में एक एक्छा सक्ति जागरित होगी कि दोस्तों भगवान स्री कृष्ण जी कहते हैं कि कोवा एक मात्र ऐसे पक्षी है जो बाज पर भी चोच मारने की हिमत करता है वो बाज की पीट पर बेटता है और उसकी गर्दन पर काटता है पर बाज कुछ नहीं जवाब देता और नहीं कोवे से लड़ता है और नहीं करन कोवा गिर जाता है पोवे के साथ अपना समय बरवात करना बंद करो बस खुद उचायों पर चले जाओ अपनी काम में लगे रहो वे ऐसे ही खत्म हो जाएंगे यानि कि दोस्तों जो भी आपके जीवन काल में ऐसे दूसमन है जो कि आपको नीचे खिचने का प्रयास कर करते हैं दोस्तों उन सबी से इगनोर करके अपने जीवन काल में अपने लक्ष की और बढ़ते रही दोस्तों एक ना एक दिन जो आपको खिंचा तानी करते हैं आपके लिए तालिया भी बजाएंगे जहां दोस्तों तो दोस्तों भगवान श्रीकृष्ण जी का यह ज्या प्याराशा लाइक अवस्त कर दें और इनके लिए लिए लिख दें जैसरी कृष्ण राधे राधे तो आज दोस्तों इसे के साथ बात करते हैं कि आपके कुंडली में जग्रहों की शुब इस्तिती बनेंगे जो भगवान महाकाल ने नए नए दरवाजे खोल दिये हैं त साथी कौन सी चार विशे साबधानिया या समय रखने होंगे सबी बातें बहुती गहरी तरीके से बात करेंगे तो दोस्तों अंतक देखेगा क्योंकि दोस्तों वीडियो के मद मद में कुछ ऐसे बातें बताएंगे जिने दोस्तों सुन लेंगे तो दोस्तों भगवान महा महाकाल आप से प्रशन हो जाएंगे और जीवन काल में खुशियां लगातार मिलती रहेगी तो आज दोस्तों बात करते हैं दोस्तों आप सभी को बता दें कि भगवान महाकाल सभी देवता में से एक इसे देवता हैं जो भगतों के ऊपर जल्द ही किरपा बरसाते हैं के भागे में आपके कुंडिली में इसे लाप के दरवाजे खोलने वाले हैं जैने दोस्तों आप यकीन मानिए इसे आपको अच्छे करमों के शारिक फल आपको मिलने वाले हैं जैने दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि आने वाले तीन दिनों की अंदर आपके कुंडिली में बहुत ही अच्छे अच्छे धन योग बनने वाले हैं जिनसे दोस्तों आपको बहुत सारी चमतकारी बदलाव होंगे। दूसरों पर अपना परभा बना लेंगे किसमें एक काम की पहली इंकम आने से मन में परसंता और उत्सा बना रहेगा। दोस्तों आपको इन दोन में कुछ शाबदानिया भी देखकर चलनी होगी। इन चार विशेस वातों को भी ध्यान रखना होगा। दोस्तों ध्यान रखें कि जल्दबाजे में कोई भी निन्ने ना लें वरना मुसीवत में पढ़ जाएंगे। इसलिए किसी अंजान व्यक्ति से कोई महत्पुन बातचित या काम करने से पहले उसके बारे में अच्छी तरह विचास मिमर्स तथा जांच परतल आवश्य कर लें। दोस्तों ध्यान रखें कि आपकी कोई सिक्रेट योजनाय जाहिर ना करें। आलस को अपने उपर हावी ना होन दें। इसलिए मानसिक इसलिक कुछ बीचली तरह सकती है जले किसी भी परकार की पेपर वर्क को करतेश में बहुत ही साबधानी वरते हैं। थोड़ी से समस्या भी होने पर तुरंद इलाज लेना जरूरी है। शुमार की दिन सुभशी मंदिर में जाकर सिवलिंग पर दूद चड़ाएं। और साथी ओम नमश्शिवाय का जाप करते रहें। साथी साथ दोस्तों सिवलिंग पर पांच पत्ते वाला बेल पत्र चड़ाएं। इससे दोस्तों आपकी मन की मनो कामनाएं पूरा हुँए। दोस्तों आपका भागे साली रंग और भागे साली अंक क्या है।